इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। StayHappi Acebrophylline 100 mg Capsule का उपयोग अस्थमा और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर यानी कि एक फेफड़े का विकार जिसमें फेफड़ों में हवा का प्रवाह अवरुद्ध होता है, के लक्षणों के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। यह वायु मार्ग की मांसपेशियों को आराम देने में मदद करता है, इस प्रकार इसे चौड़ा करता है और सांस लेने में आसान बनाता है। StayHappi Acebrophylline 100 mg Capsule को शाम को भोजन के साथ लिया जा सकता है, लेकिन अधिक से अधिक लाभ पाने के लिए इसे प्रतिदिन एक ही समय पर लें। खुराक और आप इसे कितनी बार लेते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने की कितनी आवश्यकता है। आपको यह दवा तब तक लेनी चाहिए जब तक यह आपके लिए निर्धारित है। एक भी खुराक लेने से न चूकें। यदि किसी भी मामले में आप एक खुराक चूक गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए या बेहतर है कि छूटी हुई खुराक को छोड़ दें और नियमित खुराक के साथ जारी रखें। यह तुरंत काम नहीं करता है या पहले से ही शुरू हो चुकी सांस लेने में तकलीफ को रोकता है, इसलिए आपात स्थिति के लिए हमेशा अपना मेडिकल इन्हेलर अपने साथ रखें। इस दवा के सबसे आम Side effects में मतली, सिरदर्द, उल्टी और पेट खराब या बेचैनी शामिल है। अगर ये आपको परेशान करते हैं या गंभीर लगते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। आमतौर पर यह सलाह दी जाती है कि इलाज के दौरान शराब का सेवन न करें या धूम्रपान न करें। अगर आपको किडनी या लीवर की बीमारी है या आपको दिल से जुड़ी कोई समस्या है तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई दवाएं इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। उपचार शुरू करने से पहले अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।